Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Madhya Pradesh SET 2023 paper 1 preparation में हमारा ये लेक्चर 2 है, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे Learner's Characteristics, जो कि टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट का एक बहुत ही ज़्यादा important and most expected topic है। इस टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, कैसे Smart tricks की मदद से सारे कॉन्सेप्ट्स हम इस टॉपिक के क्लियर कर सकते हैं, ये सब हम इस video lecture में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस सेशन को ध्यान से एंड तक देखते रहिएगा।
तो पेपर 1 preparation के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें कि 100% सिलेक्शन की मैं आपको गारंटी देती हूँ। इसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें कि स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स हम क्लियर करेंगे। Full syllabus notes, full syllabus mock test, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में आते हैं। All previous year questions with solution and 2000 plus MCQ question bank हम आपको देते हैं, जिसमें कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मिलती है। एंड इसमें से एज इट इज बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स का बहुत इजीली एग्जाम qualify हो जाता है। एंड इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जनरली इसकी फी है 3000 रुपीज, लेकिन स्टूडेंट्स आज मैं आपको देती हूँ बहुत ही अच्छा डिस्काउंट, यानी कि इस कंप्लीट कोर्स के लिए आपको सिर्फ 2000 रुपीज पे करने होंगे, जिसको कि लगातार एक साल तक आप यूज कर सकते हो। तो आज ही इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करके आप अपना ड्रीम पूरा कर सकते हो। पेपर 1 कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप Global Online app को भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बिल्कुल फ्री ऐप है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर के सर्च बार में आपको लिखना है मध्य प्रदेश सेट एग्जाम 2023। Then आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। Then आपको जाना है इसके कंटेंट सेक्शन पर। यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test, 2000 plus MCQ PDF and आपको यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे, जिसमें कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में यहाँ पे video lectures and notes available है। यहाँ पे अगर किसी भी यूनिट पे अगर आप डायरेक्टली क्लिक करते हो तो आपको theory lectures, MCQ lectures, full syllabus notes and test series मिलती है, जो कि डेफिनेटली आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जाम में अच्छा score करने में आपको मदद करेगा।
अपने टॉपिक पे, जिसमें आज हम लोग बात करेंगे लर्नर्स के कैरेक्टरिस्टिक्स की, यानी कि एक शिक्षार्थी की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो एक लर्नर कौन होता है? एक लर्नर होता है स्टूडेंट, ठीक है। सो, अपने आप को आपने एक स्टूडेंट की जगह पे रखना है कि एक अच्छा स्टूडेंट क्या हो सकता है। So learning means a permanent change in the behaviour of the learner through experience, instructions and study. अब एक स्टूडेंट के नेचर में, उसके बिहेवियर में चेंजेस आते हैं अगर उनको एक्सपीरियंस से वो सीखता है, या फिर कोई एजुकेटर, कोई टीचर उनको ऐसे इंस्ट्रक्शंस दे कि उनके माइंड में वो सेट हो जाए एंड वो उसको इम्प्लीमेंट करने लग जाए, उससे भी उनका बिहेवियर चेंज हो जाता है। एंड उनकी स्टडी कि वो क्या पढ़ रहे हैं, क्या सीख रहे हैं, इससे भी एक लर्नर के कैरेक्टरिस्टिक्स में बहुत से बदलाव आ सकते हैं, राइट। सो लर्निंग क्या होती है? कुछ चीज़ सीखना, सीखते हैं अगर हम, तो वो क्या होती है? तो learning is strongly based on intellectual level, cognitive ability. Intellectual level मतलब कि पर्सन ए कितना इंटेलिजेंट है, कितना फास्ट उसका दिमाग काम करता है। दूसरा होता है कॉग्निटिव एबिलिटी।
कॉग्निटिव का मतलब क्या होता है? जो भी चीज़ें हमारे माइंड से रिलेटेड होती हैं, हमारे ब्रेन से रिलेटेड होती हैं, उसको बोला जाता है कॉग्निटिव। सो एक पर्सन का इंटेलिजेंस लेवल, उसका माइंड लेवल यानी कि कॉग्निटिव एबिलिटी, उसकी पर्सनैलिटी एंड उसका एटीट्यूड। एटीट्यूड यहाँ पे मतलब है कि वो एक्चुअल में सीखना चाहता है कुछ या नहीं सीखना चाहता, ठीक है। सो उसके सारी की सारी ये पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए ही एक लर्नर के बारे में हम कुछ बता सकते हैं। अब जैसे एक पर्सन ए है, मान लीजिए कि वो एमबीए करने लगा है, उनका बिल्कुल मन नहीं है एमबीए करने का, ज़बरदस्ती घर वालों ने भेज दिया या दोस्तों के चक्कर में आ गए, तो ये होगा उनका एटीट्यूड कि बस ज़बरदस्ती भेज दिया, नहीं करनी थी, ठीक है। वहीं अगर पर्सन ए को मान लीजिए कि डिज़ाइनिंग में जाना था, वेब डिज़ाइनिंग में, तो यहाँ पे उनका एटीट्यूड कुछ और होगा क्योंकि ये वो अपने इंटरेस्ट के साथ कर रहे थे। तो कहाँ पे किसी पर्सन का इंटरेस्ट है, क्या उसका इंटेलिजेंस लेवल है, क्या उसका सोशल स्टेटस है, ये सारी की सारी चीज़ें उसकी लर्निंग पे, यानी कि वो जो क्या सीख रहे हैं, कितनी जल्दी सीख रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है, राइट। सो आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि कभी आपका मूड खराब है तब आप पढ़ोगे तो आपको समझ नहीं आएगा, बहुत अच्छे मूड में बैठे हो या फिर कोई टेंशन है कि कल एग्जाम है, एक हफ्ते के बाद एग्जाम है, तो आप जल्दी से चीज़ें भी समझते हो एंड उस तरह से प्रिपेयर रहते हो। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। एग्जाम में इसी तरह की स्टेटमेंट्स पूछी जाती हैं, एज इट इज़ आपको बताना होता है कि ये स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट है, राइट। सो, uh, एक लर्नर को हम चार चीज़ों के बेसिस पे रिकग्नाइज कर सकते हैं। वो चार चीज़ें हैं उसकी कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक्स, उनकी पर्सनैलिटी, सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स और फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। इस चार्ट को आप लोगों ने याद रखना है, राइट। कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक्स में आता है, मैंने आपको बताया उसके माइंड से रिलेटेड चीज़ें, ठीक है। टेक्नोलॉजी में किसी को इंटरेस्ट कितना है, रीडिंग लेवल कितना है, विजुअल लेटेंसी कितनी है उनकी, ठीक है, यानी कि किस चीज़ में इंटरेस्ट है, क्या वो एक्चुअल में सीखना चाहता है, क्या उन उनको ज़बरदस्ती सिखाया जा रहा है, ये सारी चीज़ें एक लर्नर पे इफेक्ट करती हैं। एंड लर्नर पे अगर वो चीज़ें इफेक्ट करती हैं तो लर्नर के आउटपुट, यानी कि जिसको हम आउटकम्स बोलते हैं, फाइनल रिजल्ट्स बोलते हैं, उन पे भी इस चीज़ का असर पड़ता ही पड़ता है। सो ये होती है कॉग्निटिव एबिलिटी, कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक्स, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। सो ये इसको हम लोग या तो लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स भी बोल सकते हैं या फिर इसको बोला जाता है four heads of a learner, H E A D S, four heads of a learner, ठीक है। अब यहाँ पे लर्नर आप बोलोगे कि हम कौन से लर्नर्स की बात कर रहे हैं। जनरली होता क्या है, कि हमारे पास दो तरह के लर्नर होते हैं। एक लर्नर होगा कोई छोटा बच्चा, एक लर्नर होगा कोई स्कूल लेवल का बच्चा, तीसरा लर्नर हो सकता है जो कॉलेज, मास्टर्स इस तरह से कुछ पढ़ाई कर रहा है। तो यहाँ पे हम आगे जा कर के लर्नर्स के कैरेक्टरिस्टिक्स को, ये जो फोर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इनको इन तीनों फेजेस के हिसाब से भी डिवाइड करते हैं कि अगर इससे इस एज ग्रुप का बच्चा है तो उसका कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक क्या होना चाहिए, उसका पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होना चाहिए, तो वो सारी चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, इसके साथ ही स्टूडेंट्स ये जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि प्रीवियस ईयर लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स से रिलेटेड क्या क्वेश्चन आए थे, उसका आंसर ज़रूर आपको आता होगा अगर आप इसको अच्छे से अभी समझ रहे हो। नेक्स्ट है पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि वो आ, कितना एक्टिव है एक्चुअल में, ठीक है, मोटिवेशन टू लर्न, मेडिटेशन करते हैं, क्या उनका एनवायरनमेंट है, कैसा उनका लाइफ स्टाइल है, ये सारी की सारी चीज़ें उनकी पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक को मेजर करती है। अगर कोई एक पर्सन है, मान लीजिए वो बहुत एक्टिव है, एक्सरसाइज, गेमिंग, ये सब चीज़ों में काफ़ी एक्टिव रहता है, तो उनका माइंड फ्रेश रहता है हर समय। लेकिन वहीं दूसरा तरफ एक स्टूडेंट है जो कि हर समय मोबाइल चाहिए, सोए रहेंगे, तो उनका personality characteristics as compare to दूसरे वाले स्टूडेंट से थोड़ा लो रहता है। कोई पर्सन अगर डिप्रेशन में है, कोई फैमिली प्रेशर है या फिर कोई भी इशू हो सकते हैं, तो उन लोगों का पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक थोड़ा लो रहता है, इस वजह से वो थोड़ा सा स्लो चीज़ों को समझते हैं, राइट। सो आई होप ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बिल्कुल क्लियर हैं। अब आते हैं तीसरे पे जो कि है सोशल कैरेक्टरिस्टिक। सोशल मतलब कि उसका एजुकेशनल लेवल क्या है, करियर क्या है, वो आसपास के लोगों के साथ कैसा उनका रिश्ता है। कई होते हैं ना कि ऑफिस जा रहे, कॉलेज जा रहे हैं, हमेशा थोड़ा मूड ख़राब रहेगा उनका, हमेशा वो लड़ते झगड़ते रहेंगे आसपास वालों के साथ, तो वो वैसे ही थोड़े इरिटेटेड से रहते हैं, वो क्या पढ़ पाएंगे कुछ। वहीं दूसरी तरफ कुछ हैं जो अच्छे खुश रहते हैं, सबके साथ मिलते हैं, सबके साथ अच्छा बिहेवियर है उनका, तो उनकी सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स उनके सीखने की चीज़ों पर बहुत इफेक्ट करती है। एग्जाम में स्टूडेंट्स इसी तरह के रियल लाइफ एग्जाम्पल्स आएंगे। आप सोचोगे कि ये स्टेटमेंट्स एज इट इज़ होंगी, वो भी हो सकती हैं, लेकिन जनरली आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल्स दिए होंगे एंड आपको उन्हीं के बेसिस पे बताना है कि इसमें किस कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट आता है फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। इसको आप बस समझ लीजिए, आगे क्वेश्चन बताऊंगी, उससे बहुत कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में आती हैं किसी की वर्चुअल एबिलिटी, ठीक है, एज हो सकता है, सेक्स हो सकता है, फटीग हो सकता है, कोई भी किसी को बीमारी है, ठीक है, अगर कोई बीमारी से परेशान है तो वो कैसे समझ पाएंगे, कैसे ध्यान दे पाएंगे, तो ये सारी आती है फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में। तो आई होप ये कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर है। अभी भी अगर थोड़ा कंफ्यूजन है, अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो शायद हो सकता है कंफ्यूजन, लेकिन आगे जैसे मैं क्वेश्चंस आपको करवाती जाऊंगी आप लोगों को कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल क्लियर होते जाएंगे।
ये देखो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है 2016 में पूछा गया था। इसमें बोला है the teacher who keeps on asking question in the class. एक टीचर है जो क्लास में क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, तो क्या होता है इससे स्टूडेंट पे क्या फर्क पड़ता है? Should be advise to meet teacher personally. Sorry, यहाँ पे होगा टीचर नहीं होगा, एक लर्नर होगा। अगर एक लर्नर क्लास में क्वेश्चन पूछता ही जाता है तो क्या होगा, तो उनको टीचर को क्या सजेस्ट करना चाहिए उस बच्चे को? Should be advise to meet teacher personally. उनको बोलना चाहिए कि क्लास में मत पूछो, आप लोग टीचर को बाद में बाहर मिलो, पर्सनली मिलो, ठीक है। Should be encourage to participate in classroom discussion. उनको एनकरेज करना चाहिए कि आप और भी ज़्यादा पार्टिसिपेट करो क्लास डिस्कशन में। Should be encouraged for self learning. उनको बोलना चाहिए कि हम नहीं बताएंगे, आप खुद से सीखो। Should be encourage for continue questioning, यानी कि उनको बोलना चाहिए, एनकरेज करना चाहिए कि जैसे आप क्वेश्चंस पूछ रहे हो आप पूछते रहो, इस चीज़ से नॉलेज बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखो एक बताया गया है, क्लासरूम की कंडीशन बताई गई है एंड बताया गया है कि अगर ऐसा केस आपके पास आता है तो आपको क्या करना चाहिए, उस लर्नर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताना है। सो इसका राइट आंसर आपको पता है तो फटाफट कमेंट कीजिए, अभी मैं आपको आंसर बताती हूँ। That is option number 4, should that a learner should be encouraged for continue questioning. उसको बोलना चाहिए कि क्वेश्चंस आप पूछते रहो। नेक्स्ट है पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स। पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स में आता है, मैंने आपको बताया maturation, language, social economic status, ठीक है। ये जो भी चीज़ें हमने यहाँ पे अभी डिस्कस की हैं ये वही है, पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स वही है पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। आप इसको सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट है एकेडमिक कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि कितना नॉलेज है, किस क्लास में पढ़ते हैं, एजुकेशनल लेवल क्या है, एजुकेशन का टाइप क्या है, ये सारी चीज़ें आती है एकेडमिक्स में। कॉग्निटिव मैंने आपको बताया, इंटेलिजेंट कितना है, चीज़ें कई बच्चे होते हैं ना एक बार पढ़ के याद रख लेते हैं, कई बच्चे ऐसे होते हैं कि उनको तीन चार बार पढ़ना होता है फिर वो याद रख पाते हैं। तो सबका अपना अपना लेवल होता है। इस तरह के जो लेवल्स होते हैं इसको कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक बोलते हैं एक लर्नर की। अब ये चीज़ें यहाँ पे क्यों ऐड की गई हैं, क्योंकि आप लोग टीचर बनने वाले हो, ठीक है, आप लोग पीएचडी करने के बाद इसी फील्ड में जाने वाले हो, तो आपको पता होना चाहिए कि अगर एक स्टूडेंट एक चीज़ को एक बारी में नहीं समझता है तो आपको उसको किसी दूसरे स्टूडेंट के साथ कंपेयर नहीं करना है, क्योंकि हर एक स्टूडेंट का अपना कॉग्निटिव लेवल जो होता है वो डिफरेंट होता है। सो, इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, वो ये है कि which among the following is a cognitive characteristic of learner. क्या हो सकती है? सेंसरी परसेप्शन यानी कि संवेदी धारणा, बिलीव यानी कि किसी चीज को मान लेना, कई लोग होते हैं ना कुछ भी बोलो वो मान जाते हैं, एकेडमिक सेल्फ कॉन्सेप्ट यानी कि अकादमिक आत्म अवधारणा, या फिर लेवल्स ऑफ विजुअल लिटरेसी यानी कि दृश्य साक्षरता का स्तर। तो इसमें से एक लर्नर की कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक क्या है ये भी 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था किसी एक सीरीज में, ठीक है। इसका राइट आंसर है option number 4, that is level of visual literacy, यानी कि उसका कितना उसमें लेवल है, उसके माइंड का लेवल कितना है, विजुअली वो विजुअल वो कितना लेवल पे कर सकता है किसी चीज़ को, ये बताता है उसकी कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक को। तो अगर आप लोगों को ये फोर कैरेक्टरिस्टिक्स जो मैंने बताई, इनकी बेसिक सी डेफिनेशन, इनका एग्जैक्ट मीनिंग ये पता है, तो इस तरह के क्वेश्चन में आप कंपेयर कर सकते हो कि कहाँ पे किसी बच्चे के दिमाग की बात की गई है, कहाँ पे उसकी पर्सनैलिटी की बात की गई है, कहाँ पे उसकी नॉलेज की बात की गई है और कहाँ पे उसकी क्वालिफिकेशन की बात की गई है, ठीक है। सो इसी बेसिस पे इन चीज़ों को डिवाइड किया जाता है। अब यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, ये भी है एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है। यहाँ पे मैच द फॉलोइंग आपको करना है, कॉग्निटिव, इमोशनल, सोशल, वर्बल, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है। कॉग्निटिव का मतलब क्या होता है? राइट राइट राइट, जल्दी से आप लोग इसको बता सकते हो, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। सो कॉग्निटिव यहाँ पे आप देख लो, डायरेक्टली मैंने आंसर बता दिया। कॉग्निटिव का मतलब होता है माइंड से रिलेटेड। अब किसी के माइंड का लेवल क्या है वो पता कैसे चलेगा कि वो एब्स्ट्रैक्ट प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व कर सकता है, क्या उनकी एबिलिटी है इसको सॉल्व करने की। उसके बाद आता है बी का थ्री, यानी कि इमोशनल में यहाँ पे बोला गया है ability to read others facial expressions. ये तो पता ही है कि किसी के एक्सप्रेशंस अगर हम समझ रहे हैं यानी कि हम इमोशनली बहुत स्ट्रांग हैं। थर्ड है यहाँ पे सोशल, यानी कि ability to relate to another, हम कैसे किसी के साथ रिलेट करते हैं, कैसे हमारे किसी दूसरे के साथ रिलेशनशिप है, ये यहाँ पे बताया जाता है। एंड वर्बल में होता है ability to articulate the idea, यानी कि कोई बात थी उस पर कैसे आइडिया को हम आर्टिकुलेट करते हैं, that is very very important here, right. So ये थे स्टूडेंट्स लर्नर्स के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ यहाँ पे कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। एक अच्छा लर्नर कौन होता है? वो क्यूरियस होता है, यानी कि उसमें कुछ भी चीज़ें जानने की, कुछ नया पढ़ने की, नया सीखने की चाह बहुत ज़्यादा होती है, इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा होता है। केयरफुली अंडरस्टैंडिंग, कोई चीज़ ध्यान से अगर आप, जैसे ये वीडियो अगर आप लोग ध्यान से सुन रहे हो तो आप अच्छे से समझ रहे होंगे। कई होते हैं कि हाँ वीडियो चल रही है, ध्यान मोबाइल में है, गेम में है, कहीं पे भी है, तो केयरफुल अगर आप एक बार भी किसी चीज़ को समझते हो तो आप हंड्रेड परसेंट उस चीज़ को याद रख सकते हो। ऐसा है तो आप लोग एक गुड लर्नर हो। Social and personal quality, growth and development, willingness to learn, ये गुड लर्नर का क्यूरियस होता है, वही पॉइंट आ गया, ठीक है। Interest and attitude of the learner, कैसे उनको इंटरेस्ट है, क्या वो सीखना चाहते हैं। इजीली एडजस्टिंग टू चेंज, कई लोग होते हैं ना कि नहीं हमें इसी टीचर से पढ़ना है, हमें ये एनवायरनमेंट में नहीं पढ़ना, हमें ये नहीं चाहिए, हमें वो नहीं चाहिए। इस तरह का स्टूडेंट जो होता है, इस तरह का लर्नर जो होता है, वो एक अच्छा कैरेक्टरिस्टिक वाला लर्नर नहीं होता है। जो स्टूडेंट कहीं पे भी इजीली एडजस्ट हो जाते हैं चेंज के लिए कि कोई टीचर है कोई बात नहीं, आज हम दूसरे टीचर से पढ़ लेंगे, वो अच्छे लर्नर्स होते हैं। Internal motivation, yes self motivation भी बहुत ज़रूरी है। सोशल कल्चरल बैकग्राउंड की उनकी अपनी लाइफ में क्या चल रहा है, ये भी उनकी लर्निंग को इफेक्ट करता है एंड उनकी लर्निंग पावर कि वो कितना जल्दी सीखते हैं, कितना जल्दी समझते हैं।
ठीक है, सो यहाँ पे स्टूडेंट्स आप लोगों के साथ मैंने टेन पॉइंट शेयर किए। आप मुझे टेन में से बताइए कि आपके कितने आप इनसे रिलेट कर पा रहे हो, इससे आपको पता चल जाएगा कि आप एक अच्छे लर्नर हो या नहीं हो। ठीक है, टेन में से मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितने पॉइंट स्कोर।